राधे राधे बंधुओं, बहुत स्वागत है आपका न्यूज नेशन के digital platform news nation stuti पर। बंधुओं, इस वीडियो में हम बात करेंगे नवंबर माह में किन बड़े ग्रहों का परिवर्तन होगा, इन ग्रहों का देश दुनिया के साथ हमारी बारह राशियों पर क्या असर होगा, किन राशि के जातकों के लिए नवंबर का महीना बेहद शुभ फलदायी होगा और किन राशि के जातकों को बहुत संभल करके आगे बढ़ना होगा। साथ ही इस वीडियो के अंत में हम वो उपाय बताएंगे जिनको करके सभी राशि के जातक इस महीने में उत्तम लाभ प्राप्त कर सकते हैं, अपने ग्रहों की बाधा को दूर कर सकते हैं। इसलिए इस वीडियो के आखिर तक आप हमारे साथ बने रहिए। बंधुओं, मैं हूं हरि गोपाल शर्मा। प्रत्येक महीने में कई बड़े ग्रह राशि परिवर्तन करते हैं, उदय होते हैं या अस्त होते हैं, बकरी होते हैं या मार्गी होते हैं। प्रत्येक महीने में ग्रहों के इन गोचर का प्रभाव देश दुनिया के साथ सभी राशि के जातकों पर होता है। इसलिए प्रत्येक महीने में राशि के अनुसार इन ग्रहों के गोचर का आकलन किया जाता है कि ये इस महीने में किन राशि के जातकों के लिए उत्तम फल देंगे और किन को थोड़ा संभल करके चलना होगा, किन को अशुभ परिणाम मिल सकते हैं। आज हम इस वीडियो में बात कर रहे हैं नवंबर महीने की। नवंबर महीने में ग्रहों के गोचर की बात की जाए तो 7 नवंबर को सबसे पहले शुक्र धनु राशि में गोचर करेंगे। इसके साथ ही शुक्र और गुरु के बीच राशि परिवर्तन योग बनेगा, क्योंकि गुरु इस समय वृषभ राशि में गोचर कर रहे हैं, यह शुक्र देव की राशि है, और शुक्र धनु राशि में गोचर करेंगे 7 नवंबर से, ये देवगुरु बृहस्पति की राशि है। तो इस तरह से गुरु और शुक्र के बीच में इस महीने राशि परिवर्तन योग बनेगा। यदि बात की जाए शनिदेव की, तो शनिदेव 15 नवंबर को अपनी राशि कुंभ में ही मार्गी होंगे, यानी कि अब वो सीधी चाल से चलेंगे। इसका प्रभाव सभी राशि के जातकों पर होगा। ये कुछ राशि के जातकों के लिए बेहतरीन परिणाम लेकर के आएंगे। 16 नवंबर को सूर्य संक्रांति होगी। सूर्यदेव तुला राशि से निकलकर वृश्चिक वृश्चिक राशि में गोचर करेंगे। वृश्चिक राशि में पहले से ही बुध विराजमान है। इस तरह से सूर्य और बुध मिलकर के इस महीने वृश्चिक राशि में बुधादित्य योग का निर्माण करेंगे। इस योग को बड़ा विशेष योग ज्योतिष शास्त्र में माना जाता है। बुधादित्य योग की वजह से धन से जुड़ी समस्याओं का निराकरण होता है, नौकरी व्यापार में उन्नति प्राप्त होती है। महीने के अंत में यानी कि 26 नवंबर को बुध वृश्चिक राशि में ही वक्री गति से चलेंगे और 30 नवंबर को अस्त भी हो जाएंगे। तो बुध 26 नवंबर से वृश्चिक राशि में वक्री होंगे और 30 नवंबर को अस्त हो जाएंगे। इसका प्रभाव भी सभी राशि के जातकों पर देखने को मिलेगा। इस तरह से नवंबर माह में ग्रहों का गोचर होने की वजह से देश दुनिया पर इसका प्रभाव देखने को मिलेगा। देश की अर्थव्यवस्था में कुछ परिवर्तन हो सकता है, देश की राजनीति में परिवर्तन हो सकते हैं, कोई भी दैवी आपदा आ सकती है। तो इस तरह से नवंबर माह निकलेगा। अब बात करते हैं 12 राशि पर इनका क्या प्रभाव होगा। सबसे पहले बात करते हैं उन भाग्यशाली राशियों की जिनको नवंबर माह में बेहतरीन परिणाम प्राप्त होंगे। पहली राशि है वृषभ राशि। वृषभ राशि के जातकों के लिए नवंबर का महीना बेहद उत्तम फलदायी होगा। यदि वो अब तक बेरोजगार हैं तो रोजगार की तलाश पूरी होगी। आपकी वाणी की मधुरता से आपके काम बनेंगे, इसलिए वाणी पर नियंत्रण रखकर चले। नौकरी में अधिकारियों का सहयोग मिलेगा। व्यापार में कोई नई साझेदारी हो सकती है और जीवन साथी के साथ आपके संबंध मधुर होंगे। तो इस तरह से वृषभ राशि के जातकों के लिए नवंबर महीना उत्तम फलदायी होगा। चंद्रदेव की राशि है कर्क राशि। कर्क राशि के जातकों के लिए भी नवंबर का महीना उत्तम परिणाम देने वाला होगा। अचानक से आपको धन लाभ हो सकता है। इसके साथ ही यदि आपका कहीं पैसा रुका हुआ था, फंसा हुआ था, तो प्रयास करने से वो भी वापस मिल सकता है। कार्य क्षेत्र पर आपका प्रभाव बढ़ेगा। आप चाहे नौकरी करते हैं या व्यापार, इन दोनों स्थानों पर लोग आपसे प्रभावित होंगे। नौकरी में आपकी पदोन्नति हो सकती है, इंक्रीमेंट आपको मिल सकता है। व्यापार में उम्मीद से अधिक लाभ होगा, जिससे आपका मन प्रसन्न रहेगा और विद्यार्थी वर्ग को प्रतियोगिता परीक्षाओं में सफलता प्राप्त होगी, जो कर्क राशि के विद्यार्थी हैं। बात करते हैं सूर्यदेव की राशि सिंह की। सिंह राशि के जातकों के लिए नवंबर महीना बेहद उत्तम फल देने वाला होगा।
सभी रुकावटें आपकी दूर होंगी और आपके सभी काम बनेंगे। पिछले महीने जिन कामों में आपकी रुकावट आ गई थी वो सभी काम फिर से शुरू हो जाएंगे और आपके सभी कामों में आपको सफलता प्राप्त होगी। परिवार में आपका प्रभाव बढ़ेगा। नौकरी में आपकी वेतन वृद्धि हो सकती है या आपको इनकी पदोन्नति मिल सकती है, कोई नई जिम्मेदारी भी मिल सकती है। व्यापार में किसी व्यक्ति से मुलाकात आपको लाभ देगी और रुका हुआ धन आप प्रयास करेंगे तो इस महीने आपको वापस मिल सकता है। बात करते हैं शनि देव की राशि मकर की। मकर राशि के जातकों पर इस वक्त शनि की साढ़े साती का अंतिम प्रवास चल रहा है। अब उनकी साढ़े साती लगभग खत्म होने की ओर है। नवंबर माह में उनको बेहद उत्तम परिणाम प्राप्त होंगे। आपकी आर्थिक स्थिति में बेहतरीन सुधार होगा। पिछले निवेश से आपको लाभ प्राप्त होगा। यदि पिछले महीने आपने किसी भी चीज में, शेयर में या किसी भी जगह आपने निवेश किया है तो इस महीने उसका लाभ आपको दिखाई देगा। व्यापार में सरकारी डील फाइनल हो सकती है। व्यापार में कोई भी टेंडर आपने भरा है तो इस महीने वो आपका पास हो सकता है। जीवन साथी के साथ आपके संबंध मधुर होंगे। आप जीवन साथी के साथ किसी यात्रा पर जा सकते हैं और धार्मिक कार्यों में आपका मन लगेगा। कार्तिक का महीना है, इसलिए भजन पाठ पूजा में आपका मन लगेगा, ये बहुत उत्तम है। कुंभ राशि के जातकों को भी नवंबर माह में बेहतरीन परिणाम प्राप्त होंगे। कुंभ राशि के जातकों पर इस समय शनि की साढ़े साती का द्वितीय प्रवास चल रहा है, उसके बावजूद भी नवंबर माह उनके लिए उत्तम फलदायी होगा। समाज में मान सम्मान की प्राप्ति होगी। रुके हुए काम फिर से शुरू होंगे। नौकरी में पदोन्नति के साथ वेतन वृद्धि हो सकती है। इस महीने नया मकान या वाहन खरीदने का योग बनेगा और आपको आय के नए साधन प्राप्त होंगे। आपकी इनकम में बढ़ोतरी होगी। तो कुंभ राशि के जातकों के लिए भी ये महीना बेहतरीन परिणाम देने वाला होगा। तो नवंबर माह में ये वो राशियां हैं जिनको जीवन के हर क्षेत्र में सफलता प्राप्त होगी। इस महीने उनके लिए गए निर्णय सही साबित होंगे। लोग उनके निर्णय की सराहना करेंगे। नौकरी और व्यापार में आपको सफलता मिलेगी। नौकरी में आपको नई जिम्मेदारियां मिल सकती हैं, पदोन्नति हो सकती है, वेतन वृद्धि हो सकती है। व्यापार में भी नई साझेदारी और लाभ से आपका मन प्रसन्न रहेगा। इन राशि के जातकों का दाम्पत्य जीवन भी सुखद रहेगा। जीवन की बाधाएं दूर होंगी, रुके हुए काम बनेंगे। तो ये वो भाग्यशाली राशि है जिनको नवंबर माह में उत्तम परिणाम प्राप्त होंगे। बात करते हैं बंधुओं उन राशि की जिनको अब इस नवंबर माह में बहुत संभल करके आगे बढ़ना होगा। वो राशियां हैं मिथुन, कन्या, तुला और मीन।
इन चार राशि के जातक, पुनः निवेदन कर रहा हूं, मिथुन, कन्या, तुला और मीन, इन चार राशि के जातक इस महीने बहुत संभल करके आगे बढ़ें। आप किसी से भी वाद विवाद की स्थिति से बचें। कार्यस्थल पर यानी आप नौकरी करते हैं तो वहां पर किसी पर भी अधिक भरोसा ना करें। सभी कामों को स्वयं देख करके चलें, वरना परेशानी में फंस सकते हैं। आपके विरोधी आपके खिलाफ षड्यंत्र कर सकते हैं, इसलिए अपने शत्रु और विरोधियों से सावधान रहें। इसी तरह व्यापार स्थान पर पैसे का निवेश, पैसे का लेन देन बहुत सोच समझ कर करें। कोई भी निर्णय इस दौरान, इस महीने जल्दबाजी में ना लें। कोई भी साझेदारी कर रहे हैं तो बहुत सोच समझ करके साझेदारी करें। इसके साथ ही वाहन बहुत सावधानी पूर्वक चलाएं। घर में तनाव की स्थिति से बचें। छोटी-छोटी बातों पर ले, लेकर के अपने जीवन साथी के साथ लड़ाई झगड़े से बचें। इन सभी बातों का ध्यान रखते हुए मिथुन, कन्या, तुला और मीन राशि के जातक इस महीने, इस नवंबर माह में निकालेंगे। अब बात करते हैं बंधुओं बेहद खास उपाय की, जिनको सभी राशि के जातक करेंगे तो उनको उत्तम परिणाम प्राप्त होंगे। आप प्रतिदिन सूर्यदेव को अर्घ दीजिए। सूर्यदेव को जल में रोली, गुड़ और लाल फूल मिलाकर के आप अर्घ दीजिए। सूर्यदेव के मंत्रों का जप कीजिए तो ये महीना आपके लिए उत्तम होगा। इसके साथ ही अपने इष्ट देव के मंत्रों का जप कीजिए, उनकी उपासना कीजिए। प्रतिदिन कम से कम एक हनुमान चालीसा का पाठ कीजिए। गाय को हरा चारा खिलाइए और गरीबों को अन्न का दान दीजिए। इन सामान्य उपाय के जरिए सभी राशि के जातक नवंबर माह में उत्तम परिणाम प्राप्त कर सकते हैं। तो बंधुओं, ये उपाय करिए। जिन लोगों को हमने सावधानी से चलने के लिए बताया है वो विशेष रूप से इन उपाय को करें, जिससे कि नवंबर माह में जो भी उनके साथ अशुभ फल हो सकता है वो कम हो, वो दूर हो। बंधुओं, ये नवंबर माह का हमने विशेष फलादेश दिया। आपको ये वीडियो कैसा लगा आप हमारे कमेंट बॉक्स में लिखें, या ज्योतिष और धर्म से संबंधित कोई भी आपका सवाल है आप हमारे कमेंट बॉक्स में लिखें, हम उसका जवाब अवश्य देंगे। बंधुओं, आप न्यूज़ नेशन के डिजिटल प्लेटफॉर्म पर जुड़े, आपका बहुत बहुत धन्यवाद। राधे राधे।